तो आज मैं आपको लिप सुन नहीं न सिखाऊंगा बिल्कुल बेसिंग मेथेड़ से तो चड़े स्टार्ट कर तो सबसे पहले आपको तीन सर्कल बनाने दो उपर एक साथ छोटे से और उसके नीचे एक बड़ा वाला तो अभी मैं आपको बना कर दिखा रहा हूं और आपक अरगे तो अब आपको यह ऐसे दिखेंगे आपको बिल्कुल सीधे बनाने मेरी फोड़ी शीट एड़ी यह नहीं दो हैाटके बीच से अइसे लाएनलेकर जाने तो सर्कल के शेक बनाना है और ठोड़ा साथ सैड़ीक के लेकर नीचे लेकर आना है कि मारी उपरवाली लिफ की शेप बन चुकी है अभी यह जो चोटे सरकल लाइन के नीचे से ऐसे लेकर जाने लाइन और बड़े वाले सरकल के उपर से ऐसे लाइन लेकर जाने हैं आपको ऐसे बनाना है कि आप ऐसे जब लाइन निकालोगे तो जे उपर वाली लिफ की जो हमने लाइन नीचे लाई थी हमें इन दोनों के साथ ऐसे जोड़ देना दोनों तरफ से यह जो बड़ा वाला सरकल है इसके नीचे से हम लाइन लगाएंगे और इसको फ्लैट बनाएंगे और उपर वाले ूंकि जोड़ देंगे आपको यह सीधा ही मिननाना है मेरी शीर्ट अभी टेड़ी होरी थी इसलिए आपको यह पर दिङरे और आपको दोनों तरफ से ऐसे लिप्स को जोड़ देना है और आपके लिफ्स की शेर बढ़ जाएगी चरह भी मारी informal की शेप बन चुगे जो हमने अभी सर्कल बनाए थे अभी मिने देस कारदे अभी लिप की शेप बनने के रुले लिप पेंसल लेंगे और इसमें लिप में फूरे बेस्ट लेयर क्रेट कर देंगे अब इसे ब्लेंड कर देते हैं अभी हम 4B पेंसल लेंगे और जो बीच वाली लाइन है इसको हम थोड़ा सा डार करेंगे अभी हम 4B पेंसल जही उपर वाले लिम में डार्क शेड करेंगे हम इसे भी ब्लेंड कर देते हैं अभी हम 6B पेंसल लेंगे और जो हमने पहले लाइन बड़नाई थे हम 4B पेंसल से उसे और डार कर देंगे अभी पेंसल लेंगे और नीचे वाले लिम में शेडिंग कर देंगे और अगर आपके पास यह सभी पेंसल नहीं है तो आप एक एक पेंसल का इस्तिमार कर देंगे इसे भी ब्लेंड कर देते हैं हम एक पेंसल से ही जो नीचे वाली लाइन बनाई थे उसके नीचे थोड़ा डाक कर देंगे अभी हम इस सब को ब्लेंड करतेंगे अभी हम फोर भी पैंसल लेंगे और जो नीचे वाला ले पाप उसमें डिटेलिंग करेंगे अभी हम एरेजर से हाइलेट्स बनाएंगे इस यह थी वसमाँ पर कुछ शेडिंग नहीं करेंगे सिधा ब्लेंडिंग स्टफ को ऐसी यूज करेंगे करेंगे